प्यारे बच्चों, मैं आनंद मोहन सर्थ SS Memorial Public School सबत्भूरा पहरी से कच्छा एक के बच्चों को हिंती पढ़ाने जाता है। प्यारे बच्चों, आज हम लोग पाथ चाह टाइटैनिक एक भयंकर्टु लटना पढ़ने जाता है। ताइटैनिक अमेरिका के एक कंपनी जिसका नाम था फ्वाइट स्टार उगाई। उसके द्वारा इस जहाद का दिर्मान की आगे रहा था। और इस जहाद से वहां के लोग बहुत प्रभावित थे। पहली बार जब या जहाद गुरान के लिए तयार हुए तो वहां सारे लोग पहुंचकर उस्ट्रिशी को देखने लगे। आज हम लोग इसी जहाद के बारे में परहाज करने जाते हैं। 12 अप्रए 1212 का दिन था। टाइम जैलिक अमेरिका से चलने के लिए बंदरगाह पर खरा था। बंदरगाह कहते हैं समुद्र के किनारे जहाज्यों को ढढ़ने कास था। बंदरगाह क्या रहता है। एक बड़ी भीवी सित्रिस्ति को देखने के लिए जमा थी। लोगों में जहाद को लेकर काफी कुछसुपता हैं थी। कुछसुपता मिंस जिक्यास। इस जहाद का अधिरबाद White Star Line नामक प्रसिट कंपनी ने किया था। उन्होंने इस जहाद के नौ ढूबने का दावा भी किया था। टाइटेरिक परसवार सभी यात्री बहुत उत्साहिक थे। यात्री भी यात्रा करने पादो। उनका बागना था कि वे बुन भागेसारी योगों के रूप में जाने जाएंगे। कि नौने प्रखंबार टाइटेरिक की यात्रा ही। यात्रा के दौरां जहाद को वर्भीले चेत्र से बुजरता परा। बरे बरे इम खंड। इम खंड का अर्गवा वर्भ का पिशाल उक्रा। समुद्र में कही कही वर्प का विशाद भुरा तेरता हुआ रहता है और ज़ि कोई जहाद उसे चक्राया तो जहाद वहीं गया, हिम्खन समुद्री जल पर तेर रहे, यदि जहाद उन में से किसी से भी चक्रा जाता, तो वहर कर मुक्षाद होता। दो दिन सांधी पूरवक्त जहीत हो गए, अब याक्रियों को भी अपनी सुरक्षा का विश्वास हो चला था, जहाद सभी समत्याओं का सामना करता हुआ, आगे वरड़ा से। 14 अप्रील को अर्भरात्र, अर्भरात्र भी बेडियल लाई, आधी का समय, यादी लगवाद 12 बजे राद का समय, अर्धर आध्री के सभी, अपने कक्षों में कहां भिप्रा रहते, अचानक एक तेज जक्षे ने रहते ह। टाइटैनिक के विशाल इखन्द से तकरा जाने के कारण यह कंपन उपन हुआ सभी यात्री कंपन का कारण जानने के लिए छत्की ओर भागे यात्रियों को इधर भर भाग देगे जहाज के कप्ता इसमित ने उन्हें सान को ना दी सभी यात्रियों में भै की लहर बाड़ गई भैठी तथा उन्हें नौधवड़ा देगों का प्याले बच्चों अब देखो आगे क्या होता है समय के साथ साथ सांगुना ने विशाथ छोड़ दिया सब हतोच साहित हो गए स्वयं कप्तान इसमित ने गोजना की कि टाइटैनी एक विसाल हिंखन्द से टकड़ा गया है और डूपने बाड़ सभी यात्रियों में भै की लहर भौर गई भैकात जाते ही उठां उन्हें भीत समुद्र में कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वे क्या करें यात्रियों के पास मात्र कुछ गंतों का समय था सरप्रतम महिलाओं वो बच्चों को जीवन नौकाओं द्वारा बचाने का प्रयास किया गया आसपास के सभी जहाजों को जहाज के दूबने वो सहायता बेजने का संकेत किया गया असल प्रयासों के बाद भी जहान परसवार यांत्रियों मेंसे मात्र साक सोतीन यात्रियों को ही बचाया जासका जयकि एक हणजार पात सोतीन यांत्री चिर्णित्रा अर्थात पर गया यात्री चिर नित्रा वैश हो गए यहाँ तक की सबसे भयाद समुत्री दुर्गन्ना है प्यारे वच्छों इस कहानी को आप लोग एक दो बार पढ़ लेंगे जितने भी कठिन सब्द है उसका आज मैंने बोल्ट पर लिख दिया है उसे आप लोग याद कर लेंगे और इस पाट से संबंदिर सभी प्रशुत्रों को आल लाइनां के पास भीजा जारा है